नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks education में। दोस्तों, बिरला टायर लिमिटेड बहुत से लोगों के अकाउंट से ये शेयर गायब हो चुका है। उनका क्या पूरा का पूरा लॉस हो जाएगा, पूरा का पूरा कैपिटल जीरो होने वाला है, क्या हो सकता है उनके साथ, सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। दोस्तों, कुछ टाइम पहले एक न्यूज आया था कि यह कंपनी इंसॉल्वेंसी की तरफ बढ़ रहा है। कोर्ट ने भी आदेश दे दिया था कि कंपनी में इंसॉल्वेंसी की जो प्रोसेस है उसे आगे कंटिन्यू किया जाए, यानी प्रोसीड किया जाए। उसके बाद यह कंपनी काफ़ी गिरा भी था और अगेन इस कंपनी में बड़ी बाउंस बैक आपको देखने को मिला। इसका मतलब कि ऑपरेटर इंक्लूड हुए हैं और इस कंपनी को भगाने की कोशिश करने लगे हैं। कंपनी काफ़ी ज़्यादा बाउंस बैक भी किया अपने लोएस्ट पॉइंट से, यानी कि रिटेलर्स को फंसाने की कोशिश किया गया और बहुत से लोग इसमें फंस भी गए हैं। तो दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जब भी आप एक पैनी शेयर को बाई करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना होता है, अपने रिस्क को एनालाइज करना होता है और उसके बाद इस जिस कंपनी को आप बाई कर रहे हैं उसके पीछे के न्यूज़ को भी आपको फॉलोअप लेना होता है। पिछले एक महीने दो महीने के न्यूज़ को आपको फॉलोअप लेना होता है कि आने वाले टाइम में उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। कहीं ऐसा तो न्यूज़ नहीं चल रहा है कि वो इंसॉल्वेंट हो जाएगा और उसमें आप अपना पैसा लगा रहे हैं। होता है कि आप बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहे हैं और जब आप रिस्क ले रहे हैं आपको पता है तो जाहिर सी बात है वो पैसा डूब भी सकता है, क्योंकि आपने इक्विटी शेयर बाई कर रखा है और इक्विटी शेयर में यही रिस्क होता है कि अगर कंपनी डूबती है तो आपका पैसा भी डूब जाता है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और अगर आपने ये रिस्क देखने के बाद भी बाई किया है तो आपका ये लॉस होना तय है। इसीलिए किसी भी पैनी शेयर को अगर आप बाई करते हैं तो रिस्क को एनालाइज करें, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करें। तो दोस्तों, जो गलती हुई है उस गलती से आपको सीख लेना चाहिए और आगे आपको कंटिन्यू करना चाहिए। Stock Market में काफ़ी रिकवरी भी आपको मिलेगी तो आपको उसको भी ध्यान देना चाहिए, न कि Stock Market छोड़ के निकल जाना चाहिए। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.